Good morning seventh class, myself Asha ma'am. और बच्चों, आज मैं आपको करा रही हूँ आपकी इंग्लिश बुक हनीकॉम्ब के ninth chapter a bicycle in good repair के क्वेश्चन आंसर्स। लेसन की वीडियो आप लोगों को भेजी जा चुकी है, तो आज हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर्स। वीडियो को पॉज करके आप बीच-बीच में इसको अपनी नोटबुक में करते रहना। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, did the front wheel really wobble? क्या सामने वाला पहिया वास्तव में हिलता था? What is your opinion? आपका क्या विचार है? Give a reason for your answer. और आपको अपने आंसर के लिए एक कारण देना है। तो हमारा आंसर है, in my opinion the front wheel did not wobble. कि मेरे ओपिनियन में, मेरी राय में जो सामने वाला पहिया था वो नहीं हिलता था। It began to wobble only after repair. और इसने हिलना कब शुरू किया? इसकी मरम्मत करने के बाद। Because some of the balls were lost, क्योंकि कुछ गोलियाँ गुम हो चुकी थी। तो आंसर क्या है हमारा कि मेरे विचार में अगला जो पहिया था वो नहीं हिलता था, और इसने हिलना कब शुरू किया? इसकी मरम्मत करने के बाद, क्योंकि कुछ गोलियाँ जो हैं, कुछ बॉल्स जो हैं वो गुम हो चुकी थी। सेकंड क्वेश्चन देखिए, in what condition did the author find the bicycle when he returned from the tool shed? Tool shed क्या होता है? औजारों वाले शेड से जब ऑथर वापस आया, लेखक वापस आया, तो उसने अपनी साइकिल को किस हालत में पाया? तो बच्चों हमारा आंसर होगा, when the author returned from the tool shed, कि जब ऑथर, जब लेखक औजारों वाले शेड से वापस आया, he found the man holding the front wheel between his legs. तो उस समय वह व्यक्ति अगले पहिए को अपनी दोनों टांगों के बीच में फंसाए हुए था। He found the man, उसने उस आदमी को कैसे पाया? Holding the front wheel between his legs, अपने पैरों के बीच में उसने सामने वाले पहिए को फंसा रखा था। The rest of the machine lay on the gravel path beside him. Rest का मतलब क्या है? मशीन का बचा हुआ हिस्सा, मतलब साइकिल का जो बाकी का हिस्सा था वो उसके पास में पथरीले रास्ते पर पड़ा था। ग्रेवल पाथ क्या होता है? पथरीला रास्ता। थर्ड क्वेश्चन देखिए, nothing is easier than taking off the gear case, कि गियर केस को निकालने से अधिक आसान कोई काम नहीं होता। कमेंट ऑन, भाई इस वाक्य पर हमें टिप्पणी करनी है। और continue this sentence in the light of what actually happens. तो हमें इस सेंटेंस को जारी रखते हुए बताना है कि रियलिटी में एक्चुअली मतलब क्या हुआ था। जब ऑथर ये कहता है ना, वो उसका फ्रेंड, कि गियर केस को उतारने से आसान तो कोई काम नहीं होता, तो हमें बताना है कि क्या हुआ। तो हमारा आंसर होगा, The author's friend was right while making this statement, कि जो ऑथर का फ्रेंड था वो बिल्कुल सही था। जब उसने ये कथन कहा ना तो उसने बिल्कुल सही कहा था। He proved what he said, और उसने इसको सिद्ध करके भी दिखा दिया, मतलब जो उसने कहा वो उसने प्रूव कर दिया। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, what special treatment did the chain receive. Important question है ये हमारा कि चेन ने क्या स्पेशल ट्रीटमेंट मिला चेन को। What special treatment did the chain receive, कि चेन के साथ क्या स्पेशल ट्रीटमेंट मतलब क्या, क्या विशेष व्यवहार किया गया। तो हमारा आंसर होगा the chain was too tighten to move, कि चेन को पहले तो इतना टाइट कर दिया गया, मतलब इतना कस दिया गया कि उसने हिलना डुलना ही बंद कर दिया, चेन बिल्कुल नहीं हिल पा रही थी। Then it was loosened till it was twice as loose as it was before. फिर उसने उसको इतना ढीला कर दिया कि वो पहले की अपेक्षा दुगनी ढीली हो गई। तो चेन के साथ क्या ट्रीटमेंट हुआ था? The chain was too tightened to move, chain को इतना टाइट कर दिया गया कि वो हिल नहीं पा रही थी। फिर उसको इतना लूज कर दिया कि वो पहले से भी ज़्यादा ढीली हो गई। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए, the friend has two qualities, कि उसके फ्रेंड में दो विशेषताएं हैं। He knows what he is doing and is absolutely sure it is good. भाई एक तो वो जानता है कि वो क्या कर रहा है और उसको विश्वास भी है कि वो बिल्कुल ठीक है। Find the two phrases in the text which mean the same. तो हमें अपनी टेक्स्ट बुक में से ऐसी दो फ्रेजेज बता, बतानी है जिनका मतलब यही सेम निकलता है। तो हमारी दो फ्रेजेज होंगी, देखिए answer. The two phrases are, first तो है चेरी कॉन्फिडेंस इन योरसेल्फ। ये क्वेश्चन, ये टेक्स्ट बुक की ही लाइंस ली गई हैं। Chary confidence in yourself, कि तुम्हारा जो कॉन्फिडेंस है, विनोदी मतलब मजाकिया जो तुम्हारा आत्मविश्वास है वो, और सेकंड है your inexplicable hopefulness. Inexplicable क्या होता है बच्चों? अवर्णनीय, मतलब जिसका वर्णन ही ना कर सकें, तो तुम्हारा अवर्णनीय आशावादिता, होपफुलनेस होती है आशावादिता, कि एक तो तुम्हारा विनोदी आत्मविश्वास और दूसरा तुम्हारी अवर्णनीय आशावादिता। अब लास्ट क्वेश्चन देखिए, describe the fight between the man and the machine. किस फाइट को डिस्क्राइब करना है जो उस आदमी में और मशीन यानी कि उस साइकिल के बीच में हुई, तो वो फाइट हमें उस फाइट के बारे में बताना है।
Find the relevant sentences in the text and write them. तो इस लेसन में से हमें उपयुक्त सेंटेंस ढूंढ के, ठीक वाक्य ढूंढ के बताने हैं। तो हमारा आंसर है बच्चों, the fight started when the friend set to work to refix the gear case. कि लड़ाई उस समय शुरू हुई जब वह फ्रेंड गियर केस को दोबारा लगाने के काम में जुट गया। तो लड़ाई कब शुरू हुई? जब उसने गियर केस को दोबारा सेट करना चाहा ना, तो लड़ाई शुरू हो गई। He stood the bicycle in different positions. पहले तो उसने बाइसिकल को अलग अलग तरीके से रखा, भिन्न भिन्न ढंग से उसको रखा। One moment the cycle was on the gravel path and he on the top of it. भाई एक क्षण तो साइकिल नीचे पड़ी होती और वो उसके ऊपर होता। The next moment he was on the gravel path and the cycle on him. तो अगले ही क्षण वो ज़मीन पर पड़ा होता और साइकिल उसके ऊपर होती। मतलब काफ़ी सारी उनमें खींचातानी हुई थी। Which had received most punishment it would have been difficult to say. कि किसे ज़्यादा सज़ा मिली, किसको ज़्यादा पनिशमेंट मिली, ये कहना मुश्किल है। I hope बच्चों आपको क्वेश्चन आंसर्स अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। आप इनको अपनी नोटबुक में लिख लेना और याद कर लेना। Okay, thank you.